एक दुला दो दुलहन बंधे पवित्र शादी के बंधन में बना चचा का विशय जारकन के लोहर दगगा जिला अंतरगत किसको प्रखन छेत्र के ग्राम पंचायत हिस्री में एक विभा ऐसा भी देखने को मिला जो कभी इतिहास के पन्नों पर पढ़ने के लिए मिला करता थ जी हाँ एक प्रेमी यूवक के साथ दो यूवती अपना दिल दे बैठी थी दोनों यूवतियों का प्रेम प्रसंग उत्त यूवक से वर्षों से चला आ रहा था कई बार वाद विवाद भी हो चुका था होते होते मामला बगडू था ना जा पहुचा फिर दोनों पक्ष के रजामंदी से शादी करने का निर्ने लिया गया जिसके बाद दोनों यूवतियों का विवाद यूवक के साथ कराया गया प्रेमी संजीब उराउं नामक यूवक ने दो यूवतियों के साथ विवा किया जो पूरे जिले में चर्चा का विशय बना हुआ है इस दोरान इनके बच्चे भी मौजूद थे। जानकारी के अनुसार उक्ति युवक का दोनों युवतियों से पिछले कई वर्षों से प्रेम प्रसंग चल रहा था और इनके बच्चे भी थे। कई बार विवार भी हुआ, मामला थाना तक पहुचा और आखिर में रविवार को इन दो पंचायत के बर्चोर गाई स्थित पिपर टोंगरी शिवधाम में एक युवक ने दो युवतियों के साथ विवा किया। इधर ग्रामिनों, पूजा समिती एवं दोनों पक्ष के माता पिता की सहमती से पुजारी बिगन खेरवार द्वारा इनकी शादी कराई गई। इस मौके पर इनके बच्चों के साथ साथ उनके माता पिता भी समारों में उपस्थित थे। खबर 365 निउस के लिए अमर गोस्वामी की रिपोर्ट। संजीज जी आप के द्वारा कल दो युवातियों के साथ में साधिक किया गिया है। कब से इन दोनों से आपका प्रेम परशंग चल रहा था। प्रेम परशंग तो एक से अभी बहुत दिन हो गया और इनसे बाद में हुआ। संजीज जी से आपका कब से प्रेम परशंग चल रहा था। सबको सेवा सतकार करेंगे। कहां घर हुआ। संजीत जी से आपका कब से प्रेम परशंग चल रहा था। तब से साधिय आप लोग का हुआ नहीं था। कल साधिय आप लोग कहां किये। दो बहनों की साधिय आप लोग एक साथ हुआ है। किसी तरह का दोनों में मन मुटाओ। पुरी तरह से तालमेल और अच्छा से आप लोग खुस है ना दोनों। तरह से ना धुका समया वखे। क्या नाम हो आपका ? कब से प्रेम परशंग्गा आपका चल रहा था ? डूहजार 12. आपके कितने बच्चे हैं ? एकaltet. बच्चे कितने साल के हैं ? एक साल Прzięk्ष्ट, पूए हैए किसी तेरह के कोई आपको सिक्वा सिकाए कोई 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 दिकात लिए घर कहां संजीत तुरे बेटा के साधी कर लग से साधी से खुसी एक साथ दूगों पूतों के साथ में साधी हो लग तो इकर में किसी तरह क्या पत्ति नाइए अब राखे ने रखे आपने जाने मगर हम तहमाद दिल से हम खुसे माना थी